नमस्कार दोस्तों, NATURAL LOOK से मैं डॉक्टर अमरजीत सिंह। दोस्तों आज हम बात करेंगे घुटनों के दर्द के बारे में। जोड़ों का दर्द आज आम रूप में अधिकतर पूरे विश्व में बुज़ुर्गों में और 90% लोगों में पाया जाता है। ये, ये प्रॉब्लम होती है कैल्शियम की कमी की वजह से या घुटनों के ऊपर चोट लगने से या लिगामेंट में मोच आने से, मांसपेशियों के खिंचाव से। और ज़्यादातर देखा गया है कि कैल्शियम लो एज 30 के बाद होनी शुरू होती है, विटामिन डी की कमी होनी शुरू होती है, जिसके कारण ये घुटनों की और जोड़ों में दर्द रहना शुरू हो जाता है। या फिर बायोमेकेनिकल डिसइंफेक्शन की जैसे पेटेलोफेमोरल सिंड्रोम है या फिर साइटिका पेन जब बढ़ जाती है तो ये दिक्कत बढ़नी शुरू हो जाती है। साधारण रूप की अगर घुटनों का दर्द है तो इसको घरेलू उपाय से भी ठीक किया जा सकता है, जो कि आज मैं आपको आपसे साझा करने जाऊंगा कि कौन से घरेलू उपाय करने से शुरुआती घुटनों के दर्द को जो हम हैं घर में ही ठीक किया कर सकते हैं। तो अगर ज़्यादा है आपको प्रॉब्लम तो आप मेरे दिए गए नंबर पर हमसे NATURAL LOOK में आप संपर्क कर सकते हैं, क्योंकि 4 से 5 महीने में जिनकी बहुत ही ज़्यादा घुटनों की क्रॉनिक डिजीज़ है उनको हमने 4 से 5 महीने मेडिसिन के बाद उनको परमानेंटली क्योर कर दिया गया है। तो अगर आप नियमित रूप से इस जो दिए गए उपाय हैं उनको आप करेंगे तो आपको घर में ही इसका उपचार जो है करके आप इससे निदान पा सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर पे मुझसे संपर्क कर सकते हैं, या अगर आपको बहुत ज़्यादा क्रॉनिक पेन है तो Joint pain क्रॉनिक है तो आप किसी और चिकित्सक से बात भी कर सकते हैं। तो आप बात शुरू करते हैं कि कैसे घर में ही इसको घरेलू उपाय से इससे निदान कैसे पाया जाए जो आपके घुटनों का दर्द है। सबसे पहले तो मैंने जब बताता रहता हूँ कि बादाम रोगन 1 चम्मच सुबह गर्म दूध के साथ लिया जाए तो इसमें भी आपको घुटनों में जो दर्द है उससे आपको निजात मिल सकता है। रोज़ सुबह आप खाली पेट 1 चम्मच मेथी पाउडर, 1 चम्मच कलौंजी, इसको गुनगुने पानी में दोनों की मात्रा एक एक करके फिर 1 चम्मच, यानी कि 1 चम्मच मेथी पाउडर, 1 चम्मच कलौंजी लेकर इसका 1 चम्मच आपने जो है गुनगुने पानी में आप ले सकते हैं भोजन के बाद और रात को फिर भोजन के बाद। इससे आपके जॉइंट्स जो हैं मजबूत होंगे। इसके साथ साथ आप क्या कर सकते हैं, मुलट अपना जो फटकड़ी होती है, फिटकड़ी लीजिए और सेंधा नमक लीजिए, इसको गर्म पानी में डालिए और फिर किसी मलमल के कपड़े से या मुलायम किसी जो आपके पास टावल होते हैं छोटे, उसमें भिगोकर निचोड़ कर उसकी सिकाई करें, तो इसके साथ भी आपको काफ़ी राहत मिलेगी। खाने के बाद जो खाने में गर्म तसीर की चीज़ें जैसे कि दालचीनी है, जीरा है, अदरक है, हल्दी है, इनका इस्तेमाल करें। इससे भी घुटनों की जो सूजन है वो कम हो जाएगी। मेथी दाना, सौंठ, हल्दी बराबर मात्रा में पीस लें। इस मिश्रण को अच्छे से भून लें और इसको बाद में पाउडर को सुबह शाम भोजन के साथ गर्म पानी के साथ जो आप ले सकते हैं। जैसे आपने भोजन किया तो गर्म पानी में इसका एक चम्मच मिक्स करके फिर आप इसको पी लें, तो इससे आपको काफ़ी राहत मिलेगी। इसके साथ साथ जो आपको गैस बहुत ज़्यादा बनती है उसमें भी आपको इससे राहत मिलेगी। एक और, और उपाय आप कर सकते हैं, आप एक कटोरी जो है वो जैसे दही लिया आपने तो थोड़ा सा दही लेकर उसमें एक कली आप लहसुन की पीस कर इसमें जो है उसको ले सकते हैं। इससे आपको घुटनों में दर्द में भी आराम मिलेगा और जिनका हाई बीपी रहता है उसमें भी उसको राहत मिलेगी। नीम और अरंडी का तेल आप बराबर मात्रा में मिलाकर इसको सुबह शाम इसकी मालिश करें तो उसमें भी आपको काफ़ी राहत मिल जाएगी। तो ऐसे ही गेहूँ के दाने जितना चूना आप दही में मिलाकर अगर हर रोज़ लेते हैं तो उससे आपका कैल्शियम बढ़ेगा और आपको घुटनों के दर्द में राहत मिलेगी। ध्यान रहे, कैल्शियम बढ़ाने के लिए आपने इसको लेना है, लेकिन जिन लोगों को पथरी की शिकायत है वो इससे परहेज़ करें। चूना वो लोग ना लें जिन लोगों को पथरी है। स्टोन की प्रॉब्लम में आप चूना वर्जित है। तो दोस्तों, NATURAL LOOK में आप ऐसे ही जुड़े रहें। अगले और उपाय के लिए मैं फिर डॉक्टर अमरजीत सिंह आपसे साथ जुड़ूंगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप फेसबुक पेज पर हैं तो इसको लाइक करें और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे हैं तो इसको सब्सक्राइब करें ताकि आपको अगली जानकारी जब भी हम दें तो आपको बेल आइकॉन जो आप उस पर क्लिक करोगे तो आपको उसी वक्त आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। धन्यवाद।